स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। मैं आज आप लोगों को मैथ का ऑब्जेक्टिव कराने वाला हूँ। जैसा कि आप लोगों ने लाइव में पार्ट वन और टू देखे हैं, तो इसमें मैं जो भी बहुत आसान तरीके से त्रिकोणमिति से जो सवाल बन जाते हैं उसका कैलकुलेशन और सलूशन करने वाला हूँ, एनालिसिस करने वाला हूँ। तो आप लोग इसको बारीकी से देखेंगे, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा और आपको ये भी पता होगा कि आप किस सवाल को जल्दी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो आज का सवाल है वह है सेक स्क्वायर दस डिग्री माइनस कॉट स्क्वायर अस्सी डिग्री का मान क्या होगा। तो आपको पता होगा कि ये किसी भी प्रकार के फार्मूला नहीं है, मतलब यहाँ पर, और हमें ना तो इसका वैल्यू पता है दस डिग्री और अस्सी डिग्री का। तो हमको यहाँ पर क्या करना होगा, तो हमको यहाँ पर करना होगा फार्मूला ला देना होगा, क्योंकि वैल्यू साठ सॉरी दस और अस्सी का पता होता नहीं है, तो इसका मतलब फार्मूला पर ही सेट होगा। इस बात को आपको समझना है। तो सेक स्क्वायर यहाँ पर थीटा सॉरी थीटा के जगह पर दस डिग्री है, रहने देंगे। यहाँ पर जो कॉट है उसको बदलने की चेष्टा करेंगे और बदल देंगे। जैसे कॉट स्क्वायर है, अस्सी को लिखने का तरीका बदलिए, नब्बे माइनस दस, अस्सी लिख सकते हैं नब्बे को, सॉरी अस्सी को नब्बे माइनस दस लिख सकते हैं, कोई दिक्कत होगा नहीं। अब यहाँ पर देखेंगे तो सेक स्क्वायर दस डिग्री, यहाँ पर कॉट नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, टेन थीटा। तो यहाँ पर हमारे पास थीटा की जगह पर दस है, तो क्या हो जाएगा दस। अब देख पा रहे होंगे कि सेक स्क्वायर दस डिग्री माइनस टेन स्क्वायर दस डिग्री, कहने का मतलब sec square theta minus tan square theta का वैल्यू क्या होता है, वन होता है। अब ये जाकर फार्मूला सेट हो गया। तो यहाँ पर आप लोग यहाँ पर सेट करके आप ऑप्शन ए को टिक मार सकते हैं, आपका एकदम सही होगा। क्लियर? किसी भी प्रकार की अगर डाउट हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जैसा कि आप लोगों को दिखा रहा है कि तीन थीटा का वैल्यू नब्बे डिग्री है तो कॉस थीटा का वैल्यू कितना होगा। तो तीन थीटा के वैल्यू अगर नब्बे है तो एक थीटा के वैल्यू कितना होगा, तो नब्बे में तीन से डिवाइड करेंगे, इधर गुना है तो इधर आके डिवाइड होगा, तो कितना हो जाएगा, तीस होगा। तो हमको पता चल चुका है कि थीटा का वैल्यू कितना है, तीस डिग्री है। तो हम यहाँ पर कॉस तीस डिग्री डाल देंगे। तो कॉस जब तीस डिग्री डालेंगे तो हमारा सवाल क्या हो जाएगा, आंसर। तो कॉस तीस डिग्री का वैल्यू होता है रूट तीन बटा दो।
सही है। तो चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, कॉस तीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप लोग याद जरूर करके रखें, नहीं है तो सवाल नहीं बनेगा। क्लियर? आशा करते हैं याद होगा ही, क्योंकि सभी करके रखते हैं। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। तो लिखा हुआ है कि यदि ए का वैल्यू इतना है तो साइन ए गुणे कॉसेक ए का मान क्या होगा। तो ये, ये जो पोर्शन दिया हुआ है ना, आपको बुद्धू बनाने के लिए दिया है कि बच्चा यहाँ पर फोकस करे, तो यहाँ पर फोकस नहीं करना है, यहाँ पर फार्मूला सीधे डायरेक्ट है, साइन इंटू कॉसेक क्या होता है, एक होता है, तो आप एक में ऑप्शन सीधे मार देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। एक की ज़रूरत भी नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ भी ये है, यहाँ भी ये है, तो वही चीज़ रहने वाला है, जैसे sine theta into cosec theta, तो थीटा का सेम रहने वाला है, तो फार्मूला आपका सही होगा। तो चलते हैं अगले तरफ, अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल एकदम फार्मूला सही है सीधे, कॉस नब्बे माइनस ए, तो कॉस नब्बे माइनस ए क्या होता है, साइन ए होता है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो आप लोग पहले से भी इसका गेस करके रखेंगे कि हमने क्या मारा और यहाँ इसका आंसर सही में क्या आया। क्लियर? तो चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जो मेरा है वो है टेन एक डिग्री इंटू टेन दो डिग्री टेन तीन डिग्री, इस तरह से करते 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 कहाँ तक गया है, कहाँ तक है, नवासी तक है। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि नवासी तक है। तो अगर हम इसी तरह से, जैसा कि अभी हम नब्बे माइनस करके फार्मूला सेट किए हैं, अगर इसी तरह से इसका करते हैं तो हर एक, देखिए इसको टेन नब्बे माइनस थीटा पर करेंगे तो हो जाएगा कॉट एक, तो टेन इंटू कॉट क्या होता है, एक होता है। उसी तरह से ये दो चल जाएगा अठासी के साथ, इसी तरह से तीन चल जाएगा सतासी के साथ, और इसे जाते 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 लास्ट में बीच में जो बचने वाला है वो बचेगा क्या, टेन पैंतालीस। क्लियर? अगर टेन पैंतालीस बच गया तो टेन पैंतालीस का वैल्यू जो होगा वही आंसर होगा, क्योंकि ये सब का तो वैल्यू एक हो रहा था, एक इंटू एक इंटू एक एक ही होगा। यहाँ पर टेन पैंतालीस का वैल्यू भी एक हो रहा है, आपको याद होगा टेन पैंतालीस क्या होता है, एक होता है, तो इसका आंसर सही एक हो जाएगा। अगर इसी में अगर दूसरा सवाल होता तो टेन, जैसे यहाँ पर साइन होता है तो साइन पैंतालीस कितना होता है, एक बटा रूट दो, तो वही आंसर हो जाता। तो हमारे पास यहाँ पर जो है वो है टेन पैंतालीस, तो एक आपका आंसर सही बी हो जाएगा। आगे की तरफ अगर हम लोग बढ़े तो हमारा सवाल है कि कॉसेक थीटा बराबर है बी बाई ए। तो आप समझ पा रहे हैं कि सेक थीटा का वैल्यू पूछ रहा है, तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर कॉसेक थीटा का वैल्यू है बी बाई ए, यानी कि ये है कर्ण बाय लंब, यही ना होता है। साइन थीटा होता है लंब बटा कर्ण, ये होता है कर्ण बटा लंब। इसका मतलब है ये कर्ण ये लंब है तो आधार निकालना होगा। आधार क्या हो जाएगा तो कर्ण स्क्वायर माइनस होता है लंब स्क्वायर, तो हमारा कर्ण क्या हो गया बी, उसमें से ए घट जाएगा, तो ये हो गया आधार। सेक थीटा का फार्मूला क्या होता है, कर्ण बटे आधार, क्योंकि कॉस थीटा होता है आधार बटे कर्ण, तो इसका होगा कर्ण बटे आधार। तो कर्ण हमारा बी का बी रह जाएगा और आधार हो जाएगा हमारा root under B square minus A square. तो आपका आंसर सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। तो चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जो मेरा है वह है निम्नलिखित में कौन सा सेक साठ डिग्री के बराबर है। तो इसमें आप या तो वैल्यू निकाल करके रखिए, दिमाग में रखिए या फार्मूला से रखिए, कहीं से भी रख सकते हैं। जैसे कि सेक साठ का वैल्यू होता है रूट सॉरी सेक साठ होता है दो ना, तो सेक साठ अगर दो होता है, क्योंकि कॉस साठ होता है एक बटा दो, तो सेक साठ दो होगा, उसका उल्टा होता है। तो इसी तरह से दो इसमें से किसका वैल्यू आएगा, तो यहाँ पर टेन साठ का नहीं आएगा, कॉट तीस का नहीं आएगा, कॉसेक साठ का नहीं आएगा, कॉसेक साठ साइन साठ का उल्टा होगा तो साइन साठ रूट तीन बाई टू होता है, इसलिए दो बटा रूट तीन हो जाएगा इसका, इसका हो जाएगा कॉसेक तीस का दो। तो ये जो है इसी का आंसर सही हो जाएगा कॉसेक ए। कितना हो जाएगा ऑप्शन ए, तो कॉसेक तीस डिग्री आपका आंसर सही हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ अगर हम लोग बढ़े तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर ये सवाल जो देख आ रहा है एट नंबर, इसमें किसी भी प्रकार के अगर सवाल दिया जाए, अगर ये दोनों का योग नब्बे पुर जाए तो इस सब का वैल्यू एक होता है, अगर बट्टा में हो तो, अगर माइनस में हो तो जीरो होता है। क्लियर? तो ये बट्टा में है तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा एक। क्यों होगा, जैसे कि पहला सवाल में हम बताया कॉट नब्बे माइनस पर तोड़े थे, तो इसी तरह से कॉस नब्बे माइनस पर इसको तोड़ेंगे तो हो जाएगा ये भी साइन तिरपन, ये भी हो जाएगा साइन तिरपन। अगर दिक्कत है डिटेल चाहिए तो आप लोग इसको मैं बता दूंगा और बताता रहूँगा। अगर ऐसे समझ पा रहे हैं तो ऐसा ही रहेगा। तो चलते हैं, तो यहाँ पर ये कट जाएगा और आपका आंसर जो होगा वह दो गुने एक यानी दो आपका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर? आगे की तरफ अगर हम लोग बढ़े तो आगे हमारा है नाइन नंबर सवाल, sec theta plus tan theta और ब्रैकेट है एक माइनस साइन थीटा। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा कैलकुलेशन करना होगा। क्या कैलकुलेशन करना होगा, सेक थीटा को आप कॉस थीटा में लिख लेंगे, एक बटा कॉस थीटा। फिर उसी तरह से tan थीटा को क्या लिखेंगे, साइन थीटा कॉस थीटा में, तो साइन थीटा बटे कॉस थीटा होता है, फार्मूला याद है ना आप लोगों को, तो आप लोग जरूर बताइएगा।
और यहाँ पर मल्टीप्लाई में एक माइनस साइन थीटा है। तो यहाँ पर इसका इसका जो लघुत्तम होने वाला है वो वही होगा कॉस थीटा, और ऊपर में एक जोड़ साइन थीटा हो जाएगा। क्लियर? अगर ऊपर में एक जोड़ साइन थीटा हो जाएगा तो नीचे इसके बगल में क्या हो जाएगा, एक माइनस साइन थीटा। आप देख पा रहे होंगे ये दोनों मल्टीप्लाई में है और एक प्लस है एक माइनस है, तो क्या हो जाएगा A square minus B square, तो एक का स्क्वायर माइनस साइन का स्क्वायर। आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर फॉर्मूला बन चुका है, एक माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, कॉस स्क्वायर, और एक कॉस का कॉस। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक कॉस कट जाएगा, एक कॉस आंसर रह जाएगा कॉस थीटा, आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। क्लियर? तो चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जो मेरा है वो है नौ, नौ टेन स्क्वायर अल्फा माइनस नौ सेक स्क्वायर अल्फा। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हम बोले थे कि यहाँ पर एक फार्मूला है लग रहा है, परंतु ये फार्मूला उल्टा है। कैसा है? उल्टा है। तो थोड़ा सा इसको समझना होगा। सबसे पहले हम माइनस नौ को कॉमन कर लेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि tan square minus sec square formula नहीं होता है, बल्कि अगर हम माइनस नौ को कॉमन करते हैं तो माइनस नौ बाहर आ जाएगा, ये ब-, ये हो जाएगा प्लस में सेक स्क्वायर अल्फा, और ये जो टेन प्लस में है वो हो जाएगा माइनस में। क्लियर? अब यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि माइनस नौ इंटू में हो गया क्या, sec square alpha minus tan square alpha. तो sec square alpha minus tan square alpha क्या होगा, एक होगा। जैसा कि आप लोगों को शुरू में हमने बताया कि sec square minus tan square क्या होता है, एक होता है। तो यहाँ पर sec square minus tan square क्या होगा, एक होगा। तो एक इंटू में कितना हो जाएगा, माइनस नाइन, तो हमारा हो जाएगा माइनस नौ। सही आंसर ऑप्शन बी। क्लियर? अब अगला जो सवाल देख पा रहे होंगे एकदम फॉर्मूला ही है, कोसेक स्क्वायर माइनस एक क्या होगा, कॉट स्क्वायर होगा। क्यों होगा? क्योंकि एक जो कॉट स्क्वायर होता है कोसेक स्क्वायर, तो एक इस साइड आकर के माइनस में हो चुका है। तो ये फॉर्मूला है, आप लोग अपना देख लेंगे। फॉर्मूला अगर आप लोग चाहते हैं कि पूरा डिटेल एनालिसिस के साथ मिले तो आप मेरे चैनल पर जा करके देख सकते हैं। मैं सारे फॉर्मूले को त्रिकोणमिति के एनालिसिस के साथ तोड़ तोड़ करके बताया हूँ, ताकि आप लोगों को किसी भी प्रकार की दिक्कत न होगा। तो आप लोग देख सकते हैं अगर नहीं देखे हैं तो। चलते हैं अगले, और वो बहुत ही मज़ेदार है आप लोगों के लिए। अगर सही में अगर आप फार्मूला रट रहे हैं तो इसको समझ लेना बहुत ज़रूरी है, जो कि मैं उस वीडियो में बताया हूँ कि किस तरह से इसको समझ सकते हैं। तो चलिए अगले सवाल पे हम लोग चलते हैं। टेन पचास डिग्री प्लस कॉट चालीस डिग्री बराबर किसके होंगे? तो वही सवाल है, टेन में आंसर है तो टेन पचास डिग्री का पचास डिग्री रहने देंगे और कॉट को नब्बे माइनस करेंगे तो आप समझ पा रहे होंगे कि वही चीज़ होने वाला है।
चालीस को क्या लिख सकते हैं, नब्बे माइनस पचास, क्लियर। तो यहाँ पर टेन पचास हो जाएगा और यहाँ कॉट नब्बे माइनस थीटा हो जाएगा टेन थीटा, यानी कि टेन पचास हो जाएगा। तो हमारे पास टेन पचास, टेन पचास क्या गो टेन पचास है, दो गो टेन पचास है, तो आपका यही आंसर सही हो गया। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, आप लोगों के लिए ये हेल्पफुल है या नहीं, आप लोग अगर इसी तरह का वीडियो चाहिए और क्वेश्चन चाहिए तो आप लोग इस वीडियो पर कमेंट करेंगे, और नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि इस तरह का वीडियो अच्छे से आप लोगों को पास मिलता रहे और आप लोग कुछ बारीकी से इसको समझते रहे। तो फिर मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अच्छा से पढ़ाई कीजिए, मस्ती से एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.